हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम चंद्रशेखर है और मैं आपका स्वागत करता हूं आपके YouTube channel TOPCLASS MATHS पर। स्टार्ट करेंगे आज का सेशन और सेशन में पढ़ेंगे हम रेशियो, इट मीन्स अनुपात। यहाँ पर पिछली वीडियो तक मैं आपको क्वेश्चन पढ़ा चुका हूँ चौरानवे नाइन्टी फोर क्वेश्चन। अब इस वीडियो में आप देखेंगे 95 टू 134 क्वेश्चन। इसका मतलब यह है कि हम 140 क्वेश्चनों को फिनिश कर लेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। आपके लिए एक छोटा सा काम है, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर दीजिए। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपके लिए एक बात ज़रूर है, देखिए आपकी प्री जो सीजीएल प्री होगा उसमें आपके लिए लगभग दो महीने रह गए हैं, तो अच्छे से काम कीजिए क्योंकि मेहनत करेंगे तभी आपको कुछ ना कुछ मिलेगा। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 95 के साथ। क्वेश्चन नंबर 95 आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, देखिएगा क्या कहने की कोशिश करता है 95, अच्छे से आप देख लेंगे। अगर ऐसा क्वेश्चन आपके समक्ष आता है एग्जामिनेशन में तो कैसे करना है मैं आपको बताऊं ट्रिक इसकी। ट्रिक ये है, हाँ जी एक बात ध्यान रखना, ये एडिटिंग इसकी हो नहीं पाई है, इसमें है टेन अंडर थ्री, तो एडिटिंग हो नहीं पाई है तो आप समझ लीजिए ये तीसरा जो ऑप्शन है वो दस अंडर तीन है, हम निकालेंगे फिर पता चल जाएगा। अब कैसे करना है, कभी भी ये क्वेश्चन आ जाए जब आपसे बोल रहा है जब 24, 30, 36 और 46 में से प्रत्येक में से आप x घटाया जाता है तो इस क्रम में जो प्राप्त संख्याएं आपस में समानुपाती के टर्म्स में आ जाती हैं। तो निकालना है आपको टू एक्स प्लस थ्री और थ्री एक्स प्लस टू के बीच में मध्य अनुपात, इट मीन्स मीन प्रोपोर्शनल। कैसे निकालेंगे, कैसे रहेगा सारा का सारा ये सेशन अब देखिए। इस क्वेश्चन को करने से पहले मैं आपको बता दूं कि एक तो SHORT TRICK बेसिस होता है कि ऑप्शन से उठाया जाता है, बट इस क्वेश्चन को ऑप्शन से उठा तो सकते थे बट यहाँ अंडरूट के टर्म्स में आ गया तो ऑप्शन से उठाना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा। तो आप कैसे करेंगे मैं आपको डायरेक्टली समझा रहा हूँ। यहाँ आपकी चार संख्याएं हैं, पहली संख्या 24 है, दूसरी संख्या 30 है, तीसरी संख्या 36 है और चौथी 46 है। प्रत्येक में से आप x को घटा रहे हैं जिससे समानुपाती कंडीशन में आ जाएगा। ऐसा क्वेश्चन आता है तो डायरेक्टली x का मान आपको निकालना है। तो मैं आपको बताऊं क्या करना है, आपको ध्यान रखिएगा। पहले का चौथे में गुणा कीजिए और दूसरे का तीसरे में गुणा कीजिए और उसका अंतर कीजिए। कहने का मतलब ये है कि फर्स्ट का मल्टीप्लाई फोर्थ टर्म से और सेकंड का मल्टीप्लाई थर्ड टर्म से करेंगे और इनका लेंगे डिफरेंस।
ऐसे ही नीचे क्या करेंगे, डिनोमिनेटर में फर्स्ट का ऐड करेंगे फोर्थ वाले से और सेकंड का ऐड करेंगे थर्ड वाले से और इसका भी डिफरेंस कर लेंगे और डायरेक्टली x की वैल्यू आ जाएगी। SHORT TRICK बनाइए आपके लिए। अब कैसे करना है, यहाँ पहला टर्म है, ये पहला पद है, ये चौथा पद है, ये दूसरा पद है, ये तीसरा पद है। तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, जैसे मैंने आपको बताया पहले का चौथे से मल्टीप्लाई होगा, डायरेक्टली करेंगे। छः चौक चौबीस की चार, कैरी कितनी दो, छः दूनी बारह, चार चौक सोलह, सोलह बारह अट्ठाईस और दो तीस, तीस की जीरो, कैरी कितनी तीन, चार दूनी आठ और तीन ग्यारह, लो हो गया गुणा। ऐसे दूसरे का तीसरे से मल्टीप्लाई करेंगे, इसका इससे करेंगे, छत्तीस दिया होता है एक सौ आठ और एक जीरो लगा दो, लो हो गया इसका मल्टीप्लाई। यहाँ पहले और चौथे टर्म्स को जोड़ेंगे चौबीस और छियालीस, तो आएगा कितना छः चार दस की जीरो हासिल बची एक, और यहाँ आ जाएगा आपका सत्तर। ऐसे माइनस दूसरा तीसरा टर्म्स जोड़ेंगे तो आएगा कितना छत्तीस तीस, आपने मुझसे कहा सिक्सटी सिक्स, कोई भी इशू नहीं है। अब एक बात बताइए, ऊपर का डिफरेंस करेंगे मेरे प्यारे बच्चों तो कितना आएगा, आपने कहा चौबीस आएगा और नीचे का डिफरेंस आ जाएगा चार का। फाइनली आपकी x की वैल्यू छः आ जाएगी। फिर आपको करना क्या है, x की वैल्यू इसमें और इसमें रखना है, तो टू एक्स प्लस थ्री में रखनी है x की वैल्यू और आपको रखनी है थ्री एक्स प्लस टू में, और रखने के बाद अंडर रूट में बैठाल देंगे गुणा के टर्म्स में, तो मध्य अनुपाती निकल आएगा। अब आपको पता ही है यहाँ पर कि x की वैल्यू छः है, तो छः दूनी बारह, बारह तीन पंद्रह गुणा छः तीन अठारह दो बीस। फाइनली आप मुझे एक बात बताइए, इसको ब्रेक कर सकते हो आप? आपने कहा हाँ जी कर सकते हैं, पाँच गुणा तीन, इसको ब्रेक कर सकते हैं, हाँ जी कर सकते हैं, पाँच गुणा चार, है ना। आप एक बात बताइए, पाँच पाँच पेयर बना के बाहर निकल जाएगा सिंगल पाँच के टर्म्स में, और यहाँ पर चार अंडर में होता है दो, ठीक है, और फाइनली तीन अंदर फंसा रह जाएगा और इस आंसर को कहेंगे दस अंडर तीन, जो कि ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट है, जिसको मैंने बोला था कि एडिट कर देंगे। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, ये तो आपको समझ में आया होगा, ट्रिक को सीख लेंगे आप लोग। अगला प्रश्न लगाइए, अगला प्रश्न क्या कहने की कोशिश करता है देख लेंगे। देखिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, अच्छे से पढ़ेंगे, आराम से पढ़ेंगे, मेरा मकसद आपको सिखाना है। 96 क्वेश्चन क्या कहने की कोशिश करता है, देखिए ये कहता है कि सुमन है एक निश्चित राशि को दो अनुपात तीन अनुपात चार के अनुपात में विभाजित करती है अपनी बेटियों में, तीन बेटियों में। यदि उसने इस राशि को एक बटे दो अनुपात एक बटे तीन अनुपात एक बटे चार अनुपात के टर्म्स में डिस्ट्रीब्यूट किया होता, बांटा होता, तो जिस बेटी को ना सबसे कम मिलने वाला था ना, आज उसको पैंतीस सौ रुपये ज़्यादा मिल जाते हैं। तो बताइए कि राशि कितनी है, मतलब टोटल राशि कितनी है। कैसे करेंगे? बहुत अच्छे से करेंगे, आराम से करेंगे। यानी कि बात यह है कि पहले बेटियों में जो बंटवारा है धनराशि का, वो दो अनुपात तीन अनुपात चार के अनुपात में होता था। चलो ठीक है। उसके बाद इस राशि का बंटवारा ऐसे ना करके इसको बट्टे के टर्म्स में बंटवारा करा गया, तो एक बट्टे दो अनुपात एक बट्टे तीन अनुपात एक बट्टे चार के टर्म्स में हुआ। आपको पता है यहाँ पर सबसे कम मिलने वाला पैसा दो यूनिट है, है ना। और इसने यही बोला है कि जिस बेटी को पहले सबसे कम मिलता था, तो हमें सिर्फ ये वाली बेटी पकड़नी है जिसे सबसे कम दो यूनिट मिला है, आपको कोई दिक्कत नहीं है। तो इसी का डाटा पकड़ेंगे, क्योंकि बट्टे में बंटवारा है, इसको सही कर लीजिए, इसमें एलसीएम आ जाएगा। आपने कहा बारह, दो के पहाड़े में बारह आता है छः बार, छः एक कम छः, यानी कि हमेशा डिनोमिनेटर से कंपैरिजन करते हैं और न्यूमरेटर में रख देते हैं। यानी कि दो के टेबल में बारह आता है सिक्स टाइम्स और सिक्स वन जा सिक्स। तीन के पहाड़े में बारह आता है चार बार, चार एकम चार, चार के पहाड़े में बारह आता है तीन बार, तीन एकम तीन। इसका मतलब ये है कि पहले डिस्ट्रीब्यूशन ऐसे हो रहा था, जब उस लड़की को मिल कितना रहा था दो यूनिट, अब डिस्ट्रीब्यूशन ऐसे हो रहा है। पर आप ये नहीं कहेंगे कि छः मिल रहा है, पहले आप सेटिस्फाइड कर लीजिए। सेटिस्फाइड का मतलब क्या होता है, आप मुझे बताइए। बांटा गया जो धन है तीनों बेटियों में वो तो समान ही है ना, एक ही धन तो बांटा है। इसका मतलब अगर मैं इन धन को कलेक्ट कर लूँ, जोड़ लूँ, तो यहाँ पर तो ये धन नौ यूनिट बैठता है और यहाँ पर ये तेरह यूनिट बैठता है। ये तो गलत बात है, धन तो आपका एक ही है ना, एक ही तो आपका धन है। तो यानी कि इसका मतलब ये होगा इसको समान करना पड़ेगा। समान करने के लिए यहाँ तेरह का मल्टीप्लाई, तो यहाँ नौ का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। इससे टोटल आपका जो भी धन है, जो भी राशि है, वो समान हो गई। तो सिर्फ आप उसमें रखिएगा, उसमें रखिएगा जिससे आपको मतलब है। आपको उस बेटी से मतलब है जिसे सबसे कम मिलते हैं। तो उस बेटी को पहले यहाँ पे रख दीजिए थर्टीन और यहाँ पे रख दीजिए नाइन। मल्टीप्लाई तो सब में कर सकते हैं, बट हमें तो इस बेटी से मतलब है। इस बेटी को पहले मिलते थे छब्बीस यूनिट, अब इस बेटी को मिलते हैं चौवन यूनिट। मुझे एक बात बताइए कितने ज़्यादा मिलते हैं, बता दीजिए भाई कितने ज़्यादा मिलते हैं। आपने मुझसे कहा कि इसको मिलते कितने, अट्ठाईस यूनिट ज़्यादा मिलते हैं। चौवन में से छब्बीस यूनिट घटा देंगे तो आप मुझसे कहेंगे कि इसको सर जी अट्ठाईस यूनिट ज़्यादा मिलते हैं और अट्ठाईस की वैल्यू पैंतीस सौ रुपये के बराबर है।
पुटिंग वैल्यू कितनी आ गई, काट लेंगे, सात से ये पाँच सौ बार कटेगा, सात से ये चार बार कटेगा, चार से पाँच सौ कट जाएगा, एक यूनिट की वैल्यू आएगी एक सौ पच्चीस। ये आ गई पुटिंग वैल्यू, किस में रखनी है, टोटल धनराशि। टोटल धनराशि तो यही है ना, तेरह नब्बे एक सौ सत्रह। अब इसमें रख दीजिए एक सौ पच्चीस, मल्टीप्लाई करेंगे, पर आप टैलेंटेड हो, ऑप्शन दिखाइए, ऑप्शन से उड़ाएंगे, पूरा मल्टीप्लाई नहीं करेंगे। पाँच सत्ते पैंतीस की पाँच, यानी कि इकाई का अंक पाँच आना चाहिए, इकाई का अंक पाँच सिर्फ ऑप्शन डी में टिक करके चले जाएंगे, आंसर आएगा चौदह हज़ार छः सौ पच्चीस। ठीक, चलो अगला प्रश्न करते हैं, क्वेश्चन नंबर 97। ये अच्छा प्रश्न है, आराम से समझना, कोई भी इशू नहीं है। ये चैनल मैंने आराम से समझाने के लिए खोला है, कोई जल्दबाजी नहीं है, मुझे उड़ाने नहीं है, आराम से समझाऊंगा, आराम से अपनी बुक आप अच्छे से कीजिएगा, कॉन्सेप्ट समझिए, SHORT TRICK पर कराता हूँ मैं सारा का सारा सॉल्यूशन। देखिए क्वेश्चन नंबर 97, ए और बी की मासिक आय, यानी कि आप कह सकते हैं कि ये जो इनकम है ना ए और इनकम है बी, इनमें जो रेशियो है टू रेशियो थ्री है, दो तीन का अनुपात है। उनकी बचतों में यानी कि जो सेविंग्स है उसमें रेशियो थ्री फोर का है, सेविंग्स, कोई भी इशू नहीं है। अब सुनिएगा अच्छे से, <clears throat> चलो ये पूछता है हमसे कि इनके एक्सपेंडिचर व्यय में क्या अनुपात होगा। वो करने से पहले मुझे एक बात बताइए, अगर आप पच्चीस रुपये कमाते हैं, आपकी इनकम पच्चीस रुपये है, दस रुपये बचा लेते हैं तो कितना खर्च करेंगे? तो आपने कहा पच्चीस में से दस की जो सेविंग करिए उसको हटा दीजिए, पंद्रह रुपये आप क्या कर लेंगे, एक्सपेंस कर देंगे, मतलब खर्च कर देंगे, है ना। तो कहने का मतलब ये है इनकम में से अगर आप बचत निकाल देंगे तो आपका खर्चा आ जाएगा, ये बात है। तो इनकम में से अगर आप सेविंग हटा देंगे तो खर्चा आ जाएगा। तो पहले सेटिस्फाइड तो करना पड़ेगा, सेटिस्फाइड कैसे करेंगे, आ जाइए। ये कहता है यदि ए की जो आय है ना, ए की जो आय है ये वाली, और बी की जो बचत है आपस में बराबर है, बी की जो सेविंग है आपस में बराबर है, क्या आपस में बराबर है ये बताइए मुझे, क्या आपस में बराबर है? आपने कहा बिल्कुल बराबर नहीं है जी। अगर बराबर नहीं है तो बराबर करने के लिए आप क्या करेंगे, आप करेंगे यहाँ दो का मल्टीप्लाई ऊपर, तो इसके साथी को भी आपको दो देना पड़ेगा। ये हो गया सेटिस्फाइड। और जैसे सेटिस्फाइड हो जाए इसका मतलब ये एक एक वैलिड फॉर्म में आ जाते हैं, मतलब ये फैमिली दो फैमिली ना होकर एक फैमिली बन जाती है। अब इस फैमिली में से आप वैल्यू निकाल लेते हैं, यानी कि इनकम अगर चार है उसमें से आप बचा लेते हैं तीन रुपये, तो कितना खर्च किया होगा? आपने कहा चार में से तीन गया एक।
अगर बी कमाता है छः और चार को बचा लेता है, कितना खर्च किया होगा? दो। ये प्यारा सा आंसर है एक अनुपात दो, जो कि ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। बहुत ही आसान प्रश्न है, आसान तब है जब आपको अच्छे से समझ में आता है। अगला प्रश्न करेंगे, क्वेश्चन नंबर 98 क्या कहने की कोशिश करता है देख लेंगे। लग तो रहा है बड़ा सा, बट इतना बड़ा नहीं है, थोड़ा छोटा कीजिए इसे, कट रहा है उधर साइड से, राइट हैंड साइड से, देखिए और छोटा कर दीजिए, पूरा क्वेश्चन दिखना चाहिए। चलो बाद में कर लेंगे छोटा, नीचे वाला पहले ऊपर से पढ़ लेते हैं। एक पुस्तकालय में गणित की पुस्तकों की संख्या का भौतिकी की पुस्तकों की संख्या से जो अनुपात है ना, देखिए गणित की पुस्तक यानी कि मैथ एम से रिप्रेजेंट करेंगे, गणित की पुस्तकों की संख्या का भौतिकी यानी कि फिजिक्स यानी कि पी, भौतिकी की संख्या से जो अनुपात है वही भौतिकी की पुस्तकों की संख्या का रसायन यानी कि केमिस्ट्री की जो पुस्तक है उससे अनुपात के क्या है, समान है। इसका मतलब यह है कि मैथ की जो बुक है ना, उसका जो फिजिक्स की बुक से जो रेशियो है वही फिजिक्स का केमिस्ट्री की बुक से जो रेशियो है आपस में क्या है, समान है, ये दिया गया है। तो यहाँ फिजिक्स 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 का स्क्वायर हो जाएगा, फिजिक्स की बुक का यानी कि भौतिक की बुक का स्क्वायर हो जाएगा, आ जाएगा मैथ की बुक इंटू केमिस्ट्री की बुक, ये आ जाएगा, कोई भी इशू नहीं है। यहाँ मैथ की बुक अच्छे से देखिएगा, यदि 144 गणित की किताब है तो मैथ की कितनी है 144 और केमिस्ट्री की कितनी है 100, केमिस्ट्री की किताब है 100। क्या आप फिजिक्स की किताब निकाल सकते हैं? आपने कहा हाँ जी। ये जो स्क्वायर है अंडर रूट के टर्म्स में चला जाएगा राइट हैंड साइड में इक्वल के बाद। 144 होता है परफेक्ट स्क्वायर नंबर, 12 का स्क्वायर होता है 12 गुणा बारह एक सौ चवालीस, तो 144 का अंडर रूट होगा 12 और 100 का होगा 10। और आपको पता है 120 आपके पास भौतिकी की किताब है यानी कि फिजिक्स की है। लास्ट की लाइन अब दिखा दीजिए। तो गणित और भौतिकी की किताबों की कुल संख्या का, अब सुनिएगा, तो गणित और भौतिकी की किताबों की कुल संख्या का, तो गणित, तो गणित, गणित की किताब कितनी है मैथ की, ये वाली 144। तो गणित और भौतिकी, भौतिकी की 120 है, भौतिकी की किताबों की कुल संख्या का, ये वाला कुल संख्या का रसायन और भौतिकी की किताबों की कुल संख्या से अनुपात क्या है। रसायन और भौतिकी, रसायन की कितनी है केमिस्ट्री की 100 और भौतिकी कितनी है 120, इनसे आपस में क्या अनुपात है। कहने का मतलब ये है, उसने ये कहा है कि जो गणित की किताब है ना और फिजिक्स की किताब लेनी है, ठीक है, दोनों को मिलाइए, उसी में केमिस्ट्री, मतलब उसी में केमिस्ट्री और आपको लेनी है फिजिक्स की किताब को अलग मिलाइए, दोनों में अनुपात बताइए। तो बताना क्या है, फिर ऐड कर दीजिए, ये ऐड करने पर कितना आएगा, तो आपने मुझसे कहा 264 आ जाएगा।
और यहाँ कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा टू ट्वेंटी। फाइनली RATIO बन रहा है तो बना लीजिए, क्या इशू है। चार से काटना प्रेफर करेंगे, चार से काट लीजिए, चार छिंग चौबीस, बचेगा कितना दो, चार छिंग, यहाँ देखिए चार से काट लीजिए, चार पंजे बीस, बचेगा दो, चार पंजे है ना बीस। फाइनली ये तो कट गया भैया ग्यारह से, ये कटेगा छः और ये कटेगा पाँच, छः अनुपात पाँच आएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। अगला प्रश्न करते हैं। क्वेश्चन बड़ा है पर कुछ ऐसा नहीं है कि टफ है, बस पढ़ते जाना है और करते हुए जाना है। अगला क्वेश्चन करने के लिए हम लोग राजी हैं, कोई भी इशू नहीं है। अगला प्रश्न क्या है, 99। देखिए वही क्वेश्चन आ गया उसी टाइप का। कहता क्या है कि 55, 50, 23, 22 में प्रत्येक में x को घटाया जाता है, तो इस क्रम में प्राप्त संख्या समानुपाती होगी। तीन, सात और x का चौथा समानुपाती क्या होगा। चलो तो पहली बात तो संख्या क्या है, 55, 50, 23 और 22, प्रत्येक में से x घटाना है। तो ये मैं डायरेक्टली करना आपको सिखा चुका हूँ। x कैसे निकालते हैं, पहले का चौथे से मल्टीप्लाई करते हैं ना ऐसा, पहले का चौथे से मल्टीप्लाई कीजिए माइनस दूसरे का तीसरे से मल्टीप्लाई कीजिए और अपॉन में, अपॉन में इन दोनों को ही जोड़ दीजिए, इन दोनों को ही जोड़ दीजिए और आपस में अंतर कर दीजिए। पचपन बाईस सतहत्तर और पचास तेईस तिहत्तर, आसान है, कोई इशू नहीं है। अब मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, अगर कॉमन आता है तो कॉमन ले लेंगे, वैसे मल्टीप्लाई भी आसान है इसका। कॉमन क्या आ रहा है, दोनों में पाँच पाँच कॉमन आ रहा है, यहाँ बचेगा पाँच कॉमन लेने पर पाँच से पचपन कटेगा ग्यारह बार और ग्यारह का मल्टीप्लाई बाईस में करेंगे तो आएगा दो चार दो। यहाँ आपने कॉमन ले लिया पाँच, पाँच से पचास दस बार, दस का गुणा तेईस में करेंगे तो दो सौ तीस आएगा और नीचे प्यारे बच्चों कितना आ रहा है चार। फाइनली पाँच गुणा दो सौ बयालीस में से दो सौ तीस जाएगा, आपने कहा बारह, नीचे चार है, चार से तीन बार कटेगा और मान आ जाएगा x का पंद्रह। कोई भी इशू नहीं है, आराम से करा है, देख लीजिए आप, है ना, आ गया पंद्रह। फिर आपसे कहता है तीन सात और x का चौथा समानुपाती, पहली संख्या तीन है, दूसरी सात है और तीसरा x है, x की वैल्यू क्या है पंद्रह, और इसका चौथा समानुपाती, चौथा समानुपाती निकालते कैसे, हमेशा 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 आपको ध्यान रखना है कि चौथा समानुपाती करने के लिए दूसरे और तीसरे का मल्टीप्लाई कीजिए और अपॉन में पहले वाले का डिवाइड दे दीजिए, ये आ जाता है आपका फोर्थ प्रोपोर्शनल, चौथा समानुपाती। तीन से पंद्रह पाँच बार कटेगा और पाँच सत्ते पैंतीस, यही करेक्ट आंसर होगा, जो कि ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। करने का तरीका बताया मैंने आपको, बेस्ट अप्रोच बताइए, ठीक है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न देखिए, हंड्रेड। हंड्रेड आपसे क्या कहने की कोशिश करता है कि एक फर्म है, सत्तर तो पुरुष है उसमें और सौ महिलाएं हैं, काम कर रही हैं। एक सामूहिक भर्ती अभियान के दौरान समान संख्या में पुरुष और महिलाओं की एंट्री होती है, भर्ती की जाती है। सत्तर तो इसमें मेल है और फीमेल कितनी है, सौ ओरिजिनल। देखिए जितने पुरुष एंट्री करते हैं उतनी ही महिलाएं करती हैं। अच्छे से सुनिएगा, समान संख्या में पुरुष और महिलाएं आती हैं, जिससे कि इनका अनुपात तीन अनुपात चार हो जाता है। क्या बोला है, भर्ती के बाद फर्म में काम करने वाले लोगों की कुल संख्या। भर्ती के बाद तो यही तो है, कितने काम करते हैं उसकी संख्या बतानी है। प्यारे बच्चों एक बात बताओ, मैं आपको एक बात पूछना चाह रहा हूँ। जैसे आपका फ्रेंड है और आप हो, आपके पास सौ रुपये हैं, आपके फ्रेंड के पास एक सौ पचास रुपये हैं। समझने की कोशिश करना, अगर मैं आपको बीस रुपये दूँ और आपके फ्रेंड को भी बीस रुपये दूँ, क्या अंतर है दोनों बातों में देखना। पहले आपके पास सौ रुपये थे और आपके फ्रेंड के पास थे एक सौ पचास, तो दोनों के बीच में कितने रुपए का डिफरेंस था? तो आपने बोला पचास रुपये का, एक सौ पचास में से सौ जाएगा, पचास रुपये का डिफरेंस था। अब देखो, मैंने आपको भी दे दिए बीस रुपये और आपके फ्रेंड को भी बीस रुपये, आपके पास तो एक सौ बीस हो गए, आपके फ्रेंड के पास एक सौ सत्तर हो गए। अब डिफरेंस करना, एक सौ सत्तर में से एक सौ बीस गए तो आपने कहा पचास का ही आ रहा है। इसका मतलब ये होता है अगर दोनों नंबर में एक जैसा डाटा, एक जैसा डाटा जुड़ रहा है, इसका मतलब पहले इनमें जो अंतर था ना वो तीस का था, तो अब भी इनमें अंतर तीस का ही होना चाहिए। इसका मतलब इसमें अंतर अकॉर्डिंग टू ratio वन यूनिट का है और वन की एक्चुअल वैल्यू तीस के बराबर है, क्योंकि अंतर तो समान रहता है जब एक जैसे ऐड होते हैं या सबस्टैक होते हैं। अब एक के पहाड़े में तीस तीस बार आता है, कोई भी इशू नहीं है। आपसे पूछा क्या है, देखिए एक के पहाड़े में तीस तीस बार आता है, पुटिंग वैल्यू आ गई, किस में रखनी है, भर्ती के बाद फर्म में काम करने वाले लोगों की संख्या। तो भर्ती के बाद जो मेल है वो तीन यूनिट है, फीमेल है चार यूनिट है, दोनों मिलाकर कितने हैं, सात यूनिट। तो सात को ओरिजिनल कर दीजिए तीस से, तो यानी कि भर्ती के बाद दो सौ दस उसमें काम करते हैं व्यक्ति। आंसर आ गया, दिखाइए option, option number C correct है। बिल्कुल ऐसे करना है, ज़्यादा बड़ा नहीं किया, ज़्यादा बड़ा क्या, बड़ा ही नहीं किया है, कुछ किया ही नहीं है, दिमाग लगाया है सिर्फ। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न एक सौ एक क्या कहने की कोशिश करता है, कहता है लगातार दो वर्षों के बीच जो मेरी जो इनकम है ना वो बढ़ी है, दो से पाँच हो गई है, यानी कि लगातार दो वर्ष, यानी कि मैं कह सकता हूँ फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर मेरी जो इनकम है पहले दो यूनिट थी, अब कितनी हो गई है, पाँच यूनिट हो गई है, लिखा हुआ है। और मेरा जो खर्चा है वो चार से सात के अनुपात में हो गया है। ऐसे समझेंगे आप, आपको समझ में आएगा। एक्सपेंडिचर मेरा पहले चार यूनिट था और अब कितना हो गया है, सात।
पिछले साल चार था और इस साल सात हो गया है। यदि दूसरे वर्ष में मेरी आय पिचहत्तर हज़ार है, दूसरे वर्ष में मेरी जो इनकम है फाइव यूनिट है और फाइव की वैल्यू एक्चुअल में दी गई है पिचहत्तर हज़ार, फाइव से पिचहत्तर हज़ार यानी कि पाँच के टेबल में पिचहत्तर आता है कितने बार, पंद्रह बार, और तीन जीरो चिपके हैं तो तीन जीरो चिपका देंगे। इसका मतलब पंद्रह हज़ार बार पुटिंग वैल्यू आ गई इनकम वाले फैमिली की, तो पंद्रह हज़ार इसमें रख देंगे। इसका मतलब यह है सीधा साधा कि पहले पंद्रह दूनी तीस हज़ार मेरी इनकम थी, मैं कमाता था, और अब कमाता हूँ पिचहत्तर हज़ार। आगे बढ़ते हैं, और पहले वर्ष में मेरा खर्चा बीस हज़ार था और बीस हज़ार था पहले वर्ष में मेरा खर्चा, चार यूनिट की वैल्यू बीस हज़ार है। अगर चार की वैल्यू बीस है तो सात की वैल्यू कितनी होगी, चार से बीस कटेगा पाँच हज़ार बार, तो पाँच हज़ार इसमें रख देंगे, पाँच सत्ते पैंतीस हज़ार, ठीक है, क्योंकि आपको पता है ना ये एक्सपेंडिचर यानी कि खर्चे की आत्मा आई है, पुटिंग वैल्यू आई है, और ये इसके साथी के लिए काम में आएगी, तो पाँच हज़ार इसमें रख दिए। इसका मतलब ये है कि मैं पहले साल कमाता था बीस, जो कि चार यूनिट था, अब सात यूनिट कमाता हूँ, इसका मतलब ये है पैंतीस हज़ार रुपये कमाता हूँ। ये बोल रहा है दोनों वर्षों में मेरी कुल कितनी बचत होगी। एक बात बताओ, पिछले वर्ष मैं कमाता था तीस हज़ार और उसमें से मैं बीस हज़ार रुपये खर्च कर देता था, कितना बचाता था? आपने कहा दस हज़ार रुपये बचाएंगे सर। आ जाओ, पहले मैं कमाता था पिचहत्तर हज़ार और उसमें से खर्च कर देता था पैंतीस हज़ार, कितना बचाऊंगा? आपने मुझसे कहा पाँच में से पाँच गए जीरो और यहाँ सात में से तीन जाएगा चार, यानी कि चालीस हज़ार रुपये बचा लेता था सेकेंड ईयर, ठीक है। दोनों मिलाकर मेरी जो बचत है ना वो पचास हज़ार रुपये है और यही इस क्वेश्चन का आंसर है, जो कि ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। आराम से कर देंगे, आपको अच्छा लगा होगा, बस समझना है और उड़ा देना है। अगला प्रश्न देखेंगे। देखिए एक सौ दोवां प्रश्न क्या कहने की कोशिश करता है, कहता है कि ये चार हज़ार जो पचानवे रुपये है ना वो आपको डिस्ट्रीब्यूट करने हैं। चलो कितने लोगों में, चार लोगों में करने हैं। चलो ठीक है, ए बी सी और डी में। चलो इस प्रकार बांटनी है कि ए और बी के शेयरों का अनुपात, यानी कि ए को मिलता है एक भाग तो बी को मिलता है तीन भाग। चलो दूसरे केस में अगर बी और सी के शेयरों की बात करें तो बी को मिलता है दो भाग और सी को मिलता है पाँच भाग। ऐसा आगे अगर यहाँ डिस्ट्रीब्यूशन तीन से ज़्यादा होता है तो पहले इन्हीं को सेटिस्फाइड कर लो, है ना, तीन लोगों को। कौन दो बार आया, यहाँ बी की वैल्यू यानी कि बी को मिलता है तीन, यहाँ बी को मिलता है दो, गलत है, बी का तो एक जैसा रहना चाहिए। तो क्या करेंगे, दो का मल्टीप्लाई यहाँ कर लेंगे तो इसके साथी को देना पड़ेगा।
तीन का मल्टीप्लाई यहाँ करेंगे तो इसको साथी को देना पड़ेगा। फाइनली मैं आपको बताऊं, ये तीन लोगों का अनुपात सेटिस्फाइड हो गया, जो कि है दो, जो कि है छः, जो कि है पंद्रह, तीन लोगों का। अब आगे एक लाइन कर सकते हैं, आगे एक लाइन कर सकते हैं, अच्छा पड़ेगा आपको। सी और डी का अनुपात दो अनुपात तीन है, सी को दो मिलता है तो डी को मिलता है तीन, कोई भी इशू नहीं है, इसको सेटिस्फाइड कर लीजिए। सी को यहाँ पढ़ा गया है पंद्रह और यहाँ पढ़ा गया है दो, गलत बात है, एक जैसे होंगे तो यहाँ दो का मल्टीप्लाई कीजिए तो पूरी फैमिली में करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ अब ये फैमिली तीन लोगों की हो गई है सेटिस्फाइड करने के बाद। सेटिस्फाइड करने के बाद जितनी बड़ी फैमिली होगी सब में आपको मल्टीप्लाई करना पड़ता है। यहाँ पंद्रह का करना पड़ेगा तो इसके साथी को भी देना पड़ेगा। अब ये फुल सेटिस्फाइड हो गया क्वेश्चन। और फाइनली यहाँ पर चार बारह कोई भी इशू नहीं है तुम्हारा, यहाँ पर तीस और यहाँ पर पैंतालीस, ये आ गया रेशियो चारों लोगों का। क्या बोल रहा है लास्ट में, बी और डी के शेयरों में कितना अंतर है, कैसे करना है मैं आपको समझाऊंगा। बी और डी के शेयरों में कितने का अंतर है, और बी और डी के शेयरों में अंतर यहाँ तैंतीस यूनिट का है, ये निकालना है। अब एक बात बताइए, सबकी मिलकर, सबके मिलकर सैलरी कितनी है, इसको ऐड करेंगे? हाँ करेंगे, आप बिल्कुल करेंगे। ये तीस बारह और चार, यानी कि यहाँ पर हो गया ये सोलह तीस छियालीस और पैंतालीस, यानी कि इक्यानवे, इक्यानवे नाइन्टी वन यूनिट की वैल्यू है चार हज़ार पचानवे। आपको निकालना क्या है, बी और डी के शेयरों में अंतर जो कि तैंतीस यूनिट है, जो निकालना होता है उसको डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर दीजिए। SHORT TRICK बता रहा हूँ आपको, बस आंसर आ जाएगा, कैलकुलेशन करनी है। ऑप्शन दिखा दीजिए प्लीज़। पहले तो मैं काटूंगा इसको तेरह से, तेरह से कटेगा सात बार, तेरह से काटिए, तेरह तिया उनतालीस, बचेगा एक, तेरह एकम तेरह, बचेगा छः, तेरह पंजे पैंसठ, सात से काट लीजिए, सात चौक अट्ठाईस, बचेगा कितना यहाँ पर तीन, और सात पंजे पैंतीस, पैंतालीस का तैंतीस में मल्टीप्लाई करना है और वही हमारा आंसर हो जाएगा। पैंतालीस का तैंतीस में तीन पंजे पंद्रह की पाँच, अब पंद्रह की पाँच तो दोनों में आ रही है यहाँ पर, है ना, दोनों में आ रही है। वैसे तो मुझे पता है यही आंसर होगा, क्योंकि चार तीन बारह, बारह सौ से थोड़ा सा आगे तो यही होगा, अठारह सौ तो वैसे भी नहीं होगा, पर मैं करके दिखा रहा हूँ आपको। तीन पंजे, और अगर मैं आपको बताऊँ एक और ट्रिक, तैंतीस को अगर मैं तीन गुणा ग्यारह पढ़ूँ तो पैंतालीस तिया एक सौ पैंतीस होता है, और ग्यारह का मल्टीप्लाई बहुत ईजी होता है। कैसे, एक कदम, यहाँ से दो कदम, फिर यहाँ से अगले दो कदम, फिर अगले दो कदम में सिर्फ एक ही बचेगा, आ गया चौदह सौ पचासी आंसर, जो कि ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट है। चलिए अगले प्रश्न में जाते हैं आराम से। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। बार बार बोलना पड़ता है तो बोलना मेरा काम है, और आपका काम है अपने गुरु को दक्षिणा के रूप में सब्सक्राइब करना।
अगर आपको समझ में आ रहा है तो। क्वेश्चन नंबर 103 कहने की क्या कोशिश करता है कि ए और बी का अनुपात दो अनुपात तीन के अनुपात में है, बी ए से आठ अधिक है। यदि ए और बी में प्रत्येक में एक निश्चित संख्या के जोड़ी जाती है तो अनुपात सात अनुपात नौ हो जाता है, के का मान निकालिए। अभी मैंने जस्ट बताया था अगर एक जैसा जोड़ते हैं तो कैसे करते हैं। आ जाइए, पहले अनुपात दो अनुपात तीन था, कोई इशू नहीं है। चलो, जो बी है वो ए से कितना ज़्यादा है, आठ ज़्यादा है, तो बी ए से आठ ज़्यादा है, ये आपको ध्यान में रखना है। यदि ए और बी में प्रत्येक में एक जैसी संख्या के जोड़ी जाती है, ये कॉन्सेप्ट वही है एक जैसा जोड़ने वाला, प्रत्येक वाला कॉन्सेप्ट है। जब आप प्रत्येक में एक जैसा जोड़ते हैं वो वाला कॉन्सेप्ट है, तो रेशियो हो जाता है सात अनुपात नौ। तो बताना है के का मान। मैंने आपको क्या बताया था, अभी मैंने जस्ट एग्जाम्पल दिया था आपका और आपके दोस्त का, कि अगर मैं दोनों को बीस बीस रुपये दे दूं, है ना, तो उनमें जो पैसे का अंतर है वो चेंज नहीं होगा क्योंकि मैंने पैसे एक जैसे दिए हैं। तो यहाँ पर भी, यहाँ पर भी अंतर तो एक जैसा है ना, अंतर तो एक जैसा होना चाहिए ना, आपने एक जैसा जोड़ा है। यहाँ अंतर दो यूनिट का है और यहाँ एक यूनिट का है, गलत बात है। आप अंतर को सेम कर लेंगे, सेम करने के लिए यहाँ दो का मल्टीप्लाई करेंगे तो दो का इसमें और दो का इसमें। इसका मतलब ये है पहले, पहले कोई भी चीज़ चार थी और ये छः थी, अब ये चार से सात हो गई है और ये हो गई है छः से नौ हो गई है, कोई भी इशू नहीं है। छः से नौ या चार से सात होने में इसे कितने की बढ़त मिल रही है, तीन यूनिट की, जो कि आपको निकालना, वही तो के का मान है। जबकि एक बात बताइए, जबकि एक बात बताइए, इनमें जो अंतर है वो कितने का है, दो यूनिट का। आप ये ले लीजिए, ये ले लीजिए, अंतर तो समान होगा। और दो की वैल्यू क्या है आपको पता है, अंतर बी ए से आठ अधिक है, बी ए से कितना अधिक है, आठ। दो के पाड़े में आठ आता है चार बार। आगे पुटिंग वैल्यू किसमें रखनी है, रख दीजिए ना इसमें तीन में, और आंसर आ जाएगा आपका बारह। चलो, तो एक तो आपका आंसर ऐसे आ गया। देखो करने वाले एक तो आंसर ऐसा कर देंगे और करने वाला एक स्टूडेंट ऐसा होगा, मैं बता देता हूँ कि आप, ये भी अच्छा है, टेक्निकल क्वेश्चन बना दिया। करने वाला स्टूडेंट एक ऐसा होगा, वो ऐसे कर देगा कि अनुपात क्या है, दो अनुपात तीन, अंतर कितने का है, एक का, एक की वैल्यू क्या है, आठ, आठ अधिक है ना, तो एक के पहाड़े में आठ आठ बार आता है, आठ पुटिंग वैल्यू आ गई, आठ इसमें रखेगा और आठ इसमें रखेगा, आठ दूनी सोलह ही आ जाएगा और आठ तिया चौबीस ही आ जाएगा। हम्म, सही है। चलो फिर प्रत्येक में एक जैसा जोड़ता है तो सात अनुपात नौ आ जाता है। यहाँ अंतर कितने का है, दो का, क्लियर। और यहाँ अंतर कितने का है, ओरिजिनली आठ का।
ऐसा ही है ना, कोई भी इश्यू नहीं है। तो दो के पहाड़े में आठ कितने बार आता है? आपने कहा चार बार, तो चार यहाँ रखेगा और चार यहाँ रखेगा। अब चार सत्ते अट्ठाईस और चार नाम छत्तीस, कोई भी चीज़ सोलह से अट्ठाईस हो रही है, कितनी बढ़ रही है? बारह, तो वो आंसर टिक टिक कर देगा के कमा, ऐसे भी हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए। अरे बहुत तरीके हैं हमारे पास कराने के, आपको समझ में आने चाहिए। क्वेश्चन नंबर एक सौ चार देख लेते हैं क्या कहने की कोशिश करता है। कहता यह है कि जो सैंतीस सौ अस्सी रुपये हैं, तीन हज़ार सात सौ अस्सी रुपये हैं, तीन हज़ार सात सौ अस्सी रुपये हैं, वो एबीसी में इस प्रकार बांटे गए हैं कि यदि उनके शेयरों को क्रम से एक सौ तीस, एक सौ पचास, दो सौ रुपये की कमी की जाती है तो वे पाँच दो चार के अनुपात में है। तो वे पाँच दो चार के अनुपात में, अगर कम करेंगे तब अनुपात में, इसका मतलब कम कर दीजिए। तो कम कितने करें आपने? दो सौ, एक सौ तीस और एक सौ पचास, चार सौ अस्सी, चार सौ अस्सी कम कर दिए आपने सैंतीस अस्सी में से, है ना। और जैसे ही आपने कम कर दिए, बचा कितना? आपने कहा तैंतीस सौ रुपये। और जैसे ये तैंतीस सौ रुपये बचे, अब ये अनुपात में आ जाते हैं पाँच दो और चार के अनुपात में। बिल्कुल ठीक बात है। और सबको जोड़ेंगे ना आप तो आता है इलेवन यूनिट, और इलेवन की वैल्यू क्या है? तैंतीस सौ। चलो, पता है आपको निकालना क्या है? निकालना यह है कि सी का मूल हिस्सा कितना है। सी का मूल हिस्सा, पहले सी का वो हिस्सा निकालते हैं पुराना वाला, इसी के अकॉर्डिंग। तो इससे सी का हिस्सा क्या है? चार यूनिट। डायरेक्टली आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, डिजायर निकल के आता है। ग्यारह से कटेगा ये कितने बाद? तीन सौ बाद तीन सौ चौक बारह सौ। यानी सी को पहले बारह सौ रुपये मिलते थे और बारह सौ रुपये तब मिलते थे जब इसमें से दो सौ रुपये निकल जाते थे। तो दो सौ रुपये और ऐड कर लो, ओरिजिनल प्राइस आ जाएगा इसका चौदह सौ रुपये। बस हो गया, और क्या करना है। चलो अगला प्रश्न, अगला प्रश्न लगाने की कोशिश कीजिएगा। हाँ, ऑप्शन दिखाना कौन सा है वैसे? चौदह सौ, हाँ ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट है। अगला प्रश्न देखिए, करने की बेस्ट अप्रोच आपको बता रहा हूँ मैं कैसे करना है। देखिए एक सौ पाँच, एक सौ पाँच प्रश्न क्या कहता है कि दो संख्याएं सात नौ के अनुपात में हैं। लो भाई, पहली संख्या सेवन है और दूसरी संख्या नाइन के रेशियो के टर्म्स में है। यदि उनके वर्गों का योगफल, अगर हम वर्ग करेंगे, वर्ग का मतलब क्या होता है पता है? आप एक यूनिट का मल्टीप्लाई खुद स्वयं उसी यूनिट पे कर रहे हैं। जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है, है ना, वर्गों का योगफल, अगर आप वर्ग करेंगे ना, वर्ग करेंगे तो सत्तू सत्तू उनचास हो जाएगा और नब्बे नब्बे इक्यासी हो जाएगा। और आपको मानना पड़ेगा यहाँ यूनिट, यूनिट का स्क्वायर, यूनिट का स्क्वायर, क्योंकि कभी भी वर्ग आ जाए ना तो यहाँ यूनिट का मल्टीप्लाई यूनिट में होता है, तो यूनिट का स्क्वायर हो जाता है। क्लियर? ऐड करेंगे क्या? कर लीजिए, कितना आ जाएगा? आपने मुझसे कहा आठ पाँच तेरह, एक सौ तीस यूनिट का स्क्वायर आएगा और इसी की वैल्यू एट थ्री टू जीरो है।
अब काटा कूटी होगी और क्या होगा, जीरो से जीरो कट जाएगा, जीरो से जीरो कट जाएगा, तेरह से काटेंगे इसको कि तेरह पंजे पैंसठ, तेरह छिंग अठहत्तर, तेरह छिंग अठहत्तर, तो तेरह छिंग अठहत्तर आएगा। फाइनली कितना बचेगा पाँच, और तेरह चौक बावन आएगा यहाँ, और यहाँ यूनिट का स्क्वायर आ जाएगा। यू की वैल्यू आएगी अंडूर में चौंसठ और अंडूर में चौंसठ होता है आठ, यूनिट की वैल्यू आठ आ गई, आठ आ गई, आठ आ गई। क्या करना है, दोनों संख्याओं का योग निकालना है। जब योग निकालना है तो सिर्फ एक एक यूनिट वर्क करती है, सात और नौ सोलह, और सोलह में रख देंगे आठ, और सोलह अट्ठे कितना हो जाएगा, कितना लिया आपने कहा सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस। फाइनली हमारा ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, इजी है, आराम से करिएगा, कोई इतना बड़ा इशू है नहीं कि आपको नहीं आए, आ जाएगा, आराम से ही आएगा, इतना कोई बड़ा इशू नहीं है और आपको ना आए। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न क्या कहता है, 106 कहता यह है कि दो संख्याओं में से पहली संख्या दूसरी संख्या का तीन चौथाई है। पहली संख्या ए दूसरी संख्या बी का क्या है, तीन चौथाई। जिससे तुलना करते हैं वो डिनोमिनेटर ले लेता है, इट मीन्स हर को हर लेता है, और जो कंपैरिजन करवा रहा है वो अंश को ले लेता है, बस काम खत्म। अगला, पहली संख्या का दूसरी से हो गया है, यदि दो संख्याओं का व्युत्क्रमों का औसत बहत्तर है। जब ऐसा क्वेश्चन आ जाए कुछ मान लेना, मान लेना आपने यू यू मान लिया, मान लिया। अब ये क्या कहता है कि इन संख्याओं का उल्टा करो, उल्टा करेंगे तो ये आ जाएगा वन अपॉन थ्री यू, और इसको उल्टा करेंगे वन अपॉन फोर यू, और इनका क्या करना है, जो व्युत्क्रम है, जो उल्टे हैं, उनका औसत निकालना है। तो औसत होता क्या है, संख्याओं का योगफल बट्टे कुल संख्या। कुल संख्या कितनी है, एक और एक दो, बिल्कुल समझ में आ रहा होगा। और इसी की वैल्यू किसके बराबर है, बहत्तर के। चलो एलसीएम कितना हो गया, आपने कहा चार और तीन बारह यू आ गया, बारह यू ऊपर की बात कर रहे हैं, ये बारह यू आ गया, तीन यू से बारह यू, यू से यू कट जाएगा, तीन के पहाड़े बारह, चार बार चार एकम चार प्लस ऐसे ही यहाँ तीन आ जाएगा, और नीचे दो है वो डिनोमिनेटर में है। फाइनली बहत्तर, कैलकुलेशन करेंगे, ये आ जाएगा सेवन, सात बटे चौबीस यू इज इक्वल टू बहत्तर। सही चल रहा है, कोई भी इशू तो नहीं है, कोई दिक्कत तो नहीं है, बढ़िया चल रहा है। हम्म, एक बार चेक कर लेते हैं। दो संख्याओं में पहली संख्या दूसरी संख्या का तीन चौथाई है। यदि दो संख्याओं के व्युत्क्रमों का औसत, व्युत्क्रमों का औसत ठीक है आपका बहत्तर है, तो दोनों संख्याओं का योग निकालिए। बिल्कुल निकालेंगे, क्यों नहीं निकालेंगे, कुछ गलती तो नहीं कर रहे। बहत्तर औसत आ गया है, ठीक है, चौबीस यू बहत्तर आ गया है, कुछ गलती तो नहीं हुई है, मिसप्रिंट तो नहीं है, देख लेते हैं वन सेकेंड। यहाँ हमने जो प्रिंट मिस्टेक हो गया है, इसमें क्या हो गया है, ये सात बट्टे बहत्तर है, तभी तो मुझे लग रहा था ऐसा, क्योंकि कटना चाहिए। तो यहाँ सात बटे बहत्तर, इससे क्या होगा, सात से सात कट जाएगा, चौबीस से बहत्तर, और यू की वैल्यू आ जाएगी थ्री आ गई, यूनिट की वैल्यू थ्री आ गई। किसमें रखना है, दोनों संख्याओं का योग, तो दोनों संख्याओं का योग आएगा सेवन you, और सेवन इंटू यू की वैल्यू थ्री है, आंसर आ जाएगा ट्वेंटी वन, जो कि ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। अगला प्रश्न लगाइए, ठीक है, अगला प्रश्न देखेंगे हम लोग, क्या कहने की कोशिश करता है अगला प्रश्न 107। कहता यह है कि ए बी सी तीन बॉक्स हैं, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जिसमें कंचे क्या है, तीन, पाँच और सात के अनुपात में है। अच्छे से सुनिएगा, और कंचों की कुल संख्या पिचहत्तर है, ठीक है, पिचहत्तर कंचे लीजिए। होता क्या है, यदि तीन कंचे बी से ए में स्थानांतरित किए जाते हैं, तीन कंचे बी से किस में स्थानांतरित किए जाते हैं, बी से ए में। लो भाई, इसका मतलब ये है, मैं आपको समझाता हूँ, बी से ए में जा रहे हैं ना, तो मैं ये कह सकता हूँ कि यहाँ पर तीन कंचे की कमी होगी, यहाँ तीन कंचे की अधिकता हो जाएगी। बात ये समझ में आती होगी। बी से ए में स्थानांतरित किए जाते हैं और पांच कंचे सी से बी में स्थानांतरित किए जाते हैं, पांच कंचे सी से बी में, तो सी से बी में पांच कंचे, इसका मतलब ये है, मैं ये कह सकता हूँ पांच कंचे इसको मिलते हैं, जबकि इसके पास पांच कंचों की कमी हो जाती है, ठीक है। फाइनली तो कंचों का नया अनुपात क्या होगा, कंचों का नया अनुपात क्या होगा, तो एक बात बताइए, ये सब करने से पहले पहले ओरिजिनल वैल्यू निकाल ली जाए। तीन पाँच आठ सात पंद्रह, और पंद्रह की वैल्यू ओरिजिनली क्या है, पिचहत्तर। पंद्रह के पहाड़े में पिचहत्तर कितने बार आता है, आपने कहा पाँच बार, पाँच पुटिंग वैल्यू आ गई। अगर पाँच मैं यहाँ रखता, सुनेगा, तो पहले ओरिजिनल कंचे पाँच थी या पंद्रह थे, पंद्रह में तीन मिल गए, कितने हो गए अठारह। चलो पाँच पंजे पच्चीस, यानी कि पहले आपके पास पच्चीस कंचे थे, है ना, तीन निकल गए, पाँच आ गए, यानी कि दो एक्स्ट्रा आ गए, दो एक्स्ट्रा, तो अब कितने हो गए सत्ताईस आ गए। पाँच सत्ते पैंतीस, पहले पैंतीस थे और पाँच निकल गए तो कितने हो गए तीस, और इनमें बताना है आपको अनुपात। फाइनली तीन से छः बार, तीन से नौ बार, और ये तीन से दस बार, छः नौ दस का अनुपात आ जाएगा। चेक कराइए, देखिए रेशियो चेक कर लेते हैं, रेशियो चेक कर लेते हैं।
तो यहाँ पे ये अनुपात है ऑप्शन नंबर छः नौ दस डी करेक्ट है, वो आपको दिखाई नहीं दे रहा है, मैं आपको बता दूँ सिक्स नाइन और टेन ये करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है, आप सही है। चलो अगला प्रश्न देखेंगे। अब थोड़ा सा स्पीड पकड़ेंगे, है ना, चीज़ों को तेज करेंगे जिससे कि ज़्यादा लंबी वीडियो भी ना हो। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 108 कहता क्या है कि तीन संख्याओं का योग 396 है, 396 है। पहली और दूसरी संख्या का अनुपात सात अनुपात ग्यारह है और दूसरी और तीसरी संख्या का अनुपात ग्यारह अनुपात पंद्रह है। कौन सा नंबर दो बार आया? आपने कहा दूसरा वाला, वो तो पहले से ही सेम है, तो रेशियो बन गया आपका सात ग्यारह और पंद्रह। आपसे बोल रहा है पहली और तीसरी संख्या के बीच अंतर क्या होगा, पहली और तीसरी संख्या के बीच अंतर कितना होगा? आपने कहा एट यूनिट का, ठीक है। सात ग्यारह अठारह, अठारह पंद्रह तैंतीस, यानी कि तैंतीस यूनिट की वैल्यू गिवन है थ्री नाइन्टी सिक्स और निकालना क्या है, डिज़ायर क्या है, एट यूनिट। एक लाइन में आपको करने सिखा रहा हूँ। ग्यारह से काट लेंगे, ग्यारह से कटेगा तीन बार, ग्यारह तिया तैंतीस, ग्यारह छिंग छियासठ, तीन से कट जाएगा ये बारह बार और बारह अट्ठे छियानवे, जो कि ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। अगला प्रश्न देखिए, ऐसे ही करना है आपको स्पीड में। अगला प्रश्न देखना आप पसंद करेंगे ये वाला एक सौ नौ, क्या कहने की कोशिश करता है देखिएगा। कहता है ए बी की वर्तमान आयु का अनुपात, यानी कि जो प्रेजेंट में जो एज है ना वो छः पाँच के अनुपात में है वर्तमान में, वर्तमान में ए बी का। चार साल पहले, चार साल पहले को नेगेटिव से रिप्रेजेंट कर दीजिए चार वर्ष पूर्व को। इनमें जो अनुपात है वो पाँच अनुपात चार है। दस वर्ष बाद ए और बी के आयु का अनुपात क्या होगा, ये बाद की बात है। चलो कैसे करेंगे, यहाँ पर वर्तमान से चार साल पहले गैप कितने का आएगा, आपने कहा चार साल का फर्क आएगा, तो चार साल यहाँ चार साल यहाँ, कैसे करते हैं, छः चौक चौबीस, पाँच पंजे पच्चीस, पच्चीस में से चौबीस गए, ऊपर का फर्क एक। अगर एक जैसा डाटा है तो नीचे का फर्क कॉमन ले लेते हैं, चार चार कॉमन आ गया और नीचे वाले रेशियो का अंतर इसमें मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये आ जाता है नीचे का फर्क। ऊपर का फर्क नीचे के फर्क के इक्वल में रख देते हैं, एक के पहाड़े में चार चार बार आता है। पुटिंग वैल्यू आ गई चार, हम्म, रख दीजिए यहाँ पर चार छिंग चौबीस और चार पंजे कितना बीस, है ना। अब एक बात बताइए मुझे, ये वर्तमान में ए की और बी की क्या है, उनकी आय है। हमें बताने दस साल बाद ए और बी की आयु का अनुपात, तो दस साल बाद ये कितने साल का हो जाएगा, चौंतीस साल का, और दस साल बाद ये कितने का हो जाएगा, तीस साल का, और इनकी आयु में अनुपात क्या होगा, तो आपने कहा सत्रह अनुपात पंद्रह, यही करेक्ट आंसर है, जो कि ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला प्रश्न लग तो थोड़ा सा बड़ा रहा है, बट देखो अभी देखो ऐसा ही क्वेश्चन मैंने आपको कराया था, चार लोग थे, जैसे मैंने रेशियो बताया था, आपके लिए प्रैक्टिस है, कोई इशू नहीं। एक सौ दसवां क्वेश्चन आप करेंगे। अगला क्वेश्चन आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो काम अच्छे से होगा नहीं। ये वाला क्वेश्चन बहुत ज़्यादा ईजी है, कैसे देखो, चार लोग हैं, उसमें जो डिस्ट्रीब्यूशन है तीन चार पाँच छः के अनुपात में है। यदि आर को पी से पाँच सौ रुपये ज़्यादा मिलते हैं, यहाँ ये पी है, ये क्यू है, ये आर है और एस है, जहाँ आर को अच्छे से सुनिएगा, पी से ये ला कितने ज़्यादा मिलते हैं, पाँच में से तीन गए, दो ज़्यादा मिलते हैं, दो की वैल्यू पाँच सौ रुपये है, दो के पाड़े में पाँच सौ आता है ढाई सौ बार, ढाई सौ रुपये पुटिंग वैल्यू आ जाएगी। किस में पुट करना है, तो उनके सभी शेयरों का योग सबको मिलाकर बताना है। तीन चार सात पाँच बारह छः अट्ठारह, अट्ठारह की वैल्यू आपको निकालनी है, निकाल दीजिए, क्या दिक्कत है। अठारह पंजे नब्बे की जीरो कैरी नौ, अठारह दूनी छत्तीस और यहाँ नौ पैंतालीस, ये आ जाएगा पैंतालीस सौ रुपये, जो कि ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। अगला प्रश्न देखिए, क्वेश्चन नंबर एक सौ बारह क्या कहने की कोशिश करता है, ये वही क्वेश्चन है, आपको याद है क्या, जो मैंने आपको सिखाया है। कैसे चार संख्याएँ इक्कीस, बाईस, साठ और चौंसठ, ये तीसरा क्वेश्चन है इस वीडियो का, एक, एक जैसा। इसमें x घटाया जाता है जिससे ये समानुपाती में आ जाए, फिर x प्लस फोर और x upon two minus one के बीच मध्य अनुपात निकालना है। ओके ओके, तो मध्य अनुपात किसके बीच निकालना है आपको, x plus two, sorry x plus four और x upon two minus one. अब ये करने से पहले पहली बात तो x की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। x की वैल्यू डायरेक्टली कैसे निकालते हैं, पहले का चौथे से मल्टीप्लाई करना मैं आपको डायरेक्टली बता रहा हूँ। चार एकम चार, चार दूनी आठ, छः एकम छः, आठ छः चौदह की चार, कैरी कितनी एक, छः दूनी बारह एक तेरह, हो गया ना। दूसरे का तीसरे से मल्टीप्लाई यानी कि साठ, देखिए बाईस का छः में मल्टीप्लाई कर दीजिए, छः दूनी बारह की दो हासिल बचे एक, छः दूनी बारह एक तेरह, तेरह सौ बीस है ना, कोई भी इशू नहीं है। मैंने क्या करा, पहले का चौथे से मल्टीप्लाई, दूसरे का तीसरे से मल्टीप्लाई, फिर इनका अंतर। अब पहले का चौथे से जो मल्टीप्लाई करा था, अब इनको डिनोमिनेटर में जोड़ते हैं, चौंसठ और इक्कीस को जोड़ेंगे तो आएगा पिचासी, और बाईस और साठ को जोड़ेंगे तो आएगा बयासी। फाइनली ऊपर कितना आ रहा है, ऊपर आ रहा है आपका चौबीस अंतर, और नीचे आ रहा है तीन, तो वैल्यू आ जाएगी x की आठ, आठ यहाँ रख दीजिए, आठ चार बारह, और आठ यहाँ रखेंगे तो आठ बट्टे दो यानी कि चार में से एक जाएगा तीन, और बारह तिया छत्तीस होता है, और अंडरोड में छत्तीस की वैल्यू होती है छः, जो कि ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न कहता क्या है कि एक सौ तेरहवां प्रश्न इक्कीस सौ तीस रुपये आपको डिस्ट्रीब्यूट करने हैं तीन भागों में। कहता क्या है, दूसरा जो भाग है ना बी, पहले भाग का साठ परसेंट है। ओके, दूसरा पहले भाग का साठ परसेंट, साठ परसेंट होता है तीन बटे पाँच। जिससे तुलना करते हैं, जिससे तुलना करते हैं वो हर को हर लेता है, मतलब डिनोमिनेटर ले लेता है, और जो तुलना करवा रहा है वो अंश को ले लेता है। बस काम पक्का हो गया। पहले से तीसरे का जो अनुपात है पाँच अनुपात सात है, पहले का जो तीसरे से अनुपात है पाँच अनुपात सात है। पाँच पहले से ऑलरेडी है तो वो तो सेटिस्फाइड है, इसलिए पाँच लिखा और सात लिखा। कहता क्या है, तीनों भागों को आप बताइए। देखिए पाँच और तीन आठ सात पंद्रह, और पंद्रह की ओरिजिनल वैल्यू टू वन थ्री जीरो है। काटने की कोशिश कर रहे हैं, पंद्रह एकम पंद्रह, कोई इश्यू नहीं है। बचेगा कितना, आपने कहा मुझसे छः, पंद्रह चौक साठ, बचेगा तीन और पंद्रह दूनी एक सौ बयालीस पुटिंग वैल्यू आ गई। रख देंगे यहाँ पर एक सौ बयालीस, यहाँ पर भी एक सौ बयालीस और यहाँ पर भी एक सौ बयालीस। जैसे रखोगे पाँच दूनी दस की जीरो, आठ से बचे एक, पाँच चौक बीस और एक इक्कीस की एक, कैरी दो, पाँच एकम पाँच और दो सात। यहाँ रखेंगे तो तीन दूनी छः, तीन चौक बारह की दो, आठ से बची एक, ठीक है, तीन एकम तीन और एक चार, सात सौ दस चार सौ छब्बीस, सात सौ दस चार सौ छब्बीस नौ सौ चौरानवे, यही होगा। हाँ हाँ बिल्कुल, चेक कर लीजिएगा अपने आप, आ चुका है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला प्रश्न आ रहा है आपकी स्क्रीन पर, ये एक सौ चौदहवां प्रश्न है और मैं ऐसा करा चुका हूँ चार लोगों का डिस्ट्रीब्यूशन, आप कर लीजिएगा। अगला प्रश्न देखिए, आप भी प्रैक्टिस करेंगे तभी आपको आएगा। अब ये वाला क्वेश्चन देखिए, एक सौ पंद्रह एक सौ सोलह एक जैसे मैं आपको करवा रहा हूँ। पहली बात तो ए और बी थोड़ा छोटा कीजिए, लास्ट में शायद दिख रहा, शायद नहीं दिखेगा। हाँ, यदि ए और बी और बी और सी और सी और ए का अनुपात ऐड करके दिया है पंद्रह चौदह ग्यारह का, A plus B plus C की वैल्यू चालीस है, तो ये वैल्यू निकालनी कैसे करेंगे ऐसे क्वेश्चन को देखना। सबसे पहले इनको ऐड कर लीजिए। तो आपने कहा ए दो बार आ रहा है, बी दो बार आ रहा है, सी दो बार आ रहा है, तो दो बार आ रहा है ए बी और सी, ऐड कर लिया। उसके बाद उसको भी ऐड करना पड़ेगा, पंद्रह चौदह ग्यारह, फाइनली कितना आ जाएगा, आपने कहा आ जाएगा चालीस। ठीक है, दो से इसको काट लेंगे, कितना कटेगा बीस बार। A plus B plus C की अनुपातिक जो वैल्यू है ऐड करके बीस आती है और ओरिजिनली इसकी वैल्यू है चालीस। बीस की वैल्यू चालीस है, कितने बार कटेगा दो बार, पुटिंग वैल्यू दो बार आ गई।
ठीक है भाई, ओके। अब एक बात बताइए, ये पुटिंग वैल्यू दो आई है, मैं यहाँ आपको समझाना चाहता हूँ कि ए और बी को जोड़कर, यानी कि पहला वाला जो अनुपात है वो पंद्रह ही तो है, तो मैं यहाँ पर जो ओरिजिनल वैल्यू है दो यूनिट पुटिंग वैल्यू के टर्म्स में, मतलब पुटिंग वैल्यू जो है उसको मैं यहाँ रख दूँ पंद्रह में, तो पंद्रह दूनी तीस आ जाएगा। तीस किसकी वैल्यू होगी, ए प्लस बी की। तो ए प्लस बी की वैल्यू कितनी है, तीस, जबकि तीनों की मिलाकर A plus B plus C की वैल्यू मिलाकर ओरिजिनली चालीस है। तो ए और बी की तीस है, तो सी की कितनी आ जाएगी, दस, यानी कि सी की दस आ गई। अब डायरेक्टली कैसे करेंगे, ऐसे ही मैं दो यहाँ पुट करूँ तो अट्ठाईस आएगी, किसकी आएगी, बी और सी की मिलाकर अट्ठाईस। टोटल है चालीस, चालीस में से अट्ठाईस बी और सी है, तो ए कितना होगा, बारह, ए होगा यहाँ पर बारह, यहाँ पर आगे आपका सी दस, ठीक। अब बचा बी, यहाँ देखिए सी और ए मिलाकर ग्यारह, तो ग्यारह दूनी बाईस, ओरिजिनल कर दीजिए दो से, बाईस, चालीस में से बाईस अगर सी और ए है तो बी क्या होगा, अठारह। लो ये आ गई आपकी एक्चुअल एक्चुअल वैल्यू। क्या करना है आपको, रख देना है three A plus B minus four C में, तो तीन गुणा ए की वैल्यू क्या है बारह, प्लस बी की वैल्यू क्या है अठारह, माइनस फोर इंटू सी की वैल्यू क्या है टेन। फाइनली बारह तीय छत्तीस, ठीक है, और छत्तीस और अठारह यहाँ पर हो जाएगा आपका चौवन माइनस चालीस, फाइनली आंसर निकलेगा चौदह, जो कि ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। अगला प्रश्न बिल्कुल इसी जैसा है, देखो बिल्कुल इसी जैसा है, ऐसे ही निकालना और फिर वैल्यू रख देना ए बी सी की, आ जाएगा, ठीक है, आ जाएगा, अनुपाती करना है, ठीक, सेम करना, सेम ऐसी ऐसी करना, फिर ए बी सी की वैल्यू रख देना, अनुपात आ जाएगा। अगला प्रश्न देखिए एक सौ सत्रह, यहाँ पर मैं आपको बता दूं ये चार व्यक्तियों का जो डिस्ट्रीब्यूशन मैं पढ़ा चुका हूँ, आपको बता चुका हूँ, आप अपने आप प्रैक्टिस करना। अगला प्रश्न बी और डी के शेयरों का, इसको करा देते हैं। क्या कहता है कि भौतिकी, रसायन और जीव विज्ञान, यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी की जो सीटें हैं ना वो सात पाँच आठ के अनुपात में है। इन सीटों को क्रमशः पचास प्रतिशत, चालीस प्रतिशत और पच्चीस प्रतिशत बढ़ाने पर बढ़ी हुई सीटों का अनुपात क्या होगा? यानी कि अपने आप में ये हंड्रेड परसेंट होती हैं। आप अपने आप में सेवन जो है हंड्रेड परसेंट है, हंड्रेड परसेंट को चालीस बढ़ा देते हैं, एक सौ चालीस परसेंट कर रहे हैं खुद का। ऐसे ही सॉरी पहली वाली को पचास बढ़ा रहे हो आप, मैंने पढ़ा नहीं, पचास परसेंट है तो ये एक सौ पचास हो जाएगा। ऐसे ही दूसरी वाली को चालीस बढ़ा रहे हैं तो एक सौ चालीस परसेंट हो जाएगा, और तीसरी वाली को पच्चीस बढ़ा रहे हैं तो एक सौ पच्चीस परसेंट हो जाएगा। बस फिर क्या करना है, नया रेशियो निकालना है, परसेंट परसेंट परसेंट।
ठीक है भाई, कोई भी इशू नहीं। पाँच से काट लो, यहाँ पाँच से काटोगे कितने बार कटेगा, तीस बार। पाँच से काटोगे पाँच से ये कट जाएगा पूरा पूरा, यानी कि एक सौ चालीस बचेगा। पाँच से इसको काटो पच्चीस और पच्चीस अट्टे दो सौ, हम्म ठीक है ना। जीरो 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 सात तिया इक्कीस, चौदह और बीस, देख लीजिए इक्कीस चौदह बीस, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन एक सौ उन्नीस क्या कहने की कोशिश करता है कि दो संख्याएं ए और बी हैं, वो तीसरी संख्या से जो कि सी है उससे बीस परसेंट और छप्पन परसेंट ज़्यादा है। कभी भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि ए भी और बी भी, ए कितना ज़्यादा है बीस परसेंट, किससे, सी से, तो इसको सौ मान लो, ये सौ है तो ये एक सौ बीस है, और बी कितना ज़्यादा है छप्पन, यानी कि सौ है तो ये एक सौ छप्पन। फाइनली निकालना है आपको बी से ए का अनुपात, बी से ए का अनुपात यानी कि एक सौ छप्पन से एक सौ बीस का अनुपात। चार से काटो, चार तिया बारह, चार नम छत्तीस, चार तिया बारह, फाइनली तीन से काटो, तेरह बार और दस बार, तेरह अनुपात दस। आ, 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 कोई है नहीं, सही तो बोला है बी का ए से अनुपात। चलो ये ले लो दस अनुपात तेरह, उसमें नहीं कुछ दे रहा तो ऑप्शन ए करेक्ट है। अगला, लिखने में दिक्कत आ गई होगी, गलत हमने लिख लिया होगा, छाप लिया होगा। अगला देखिए, अरे भाई ये क्वेश्चन तो बिल्कुल ही प्रिंट गलत हो गया है। यहाँ एक बट्टे चार अनुपात एक बट्टे पाँच अनुपात एक बट्टे आठ होगा, ऐसा होगा। कैसे करना है देख लेते हैं। उनतालीस सौ दस रुपये का डिस्ट्रीब्यूशन करना है, जिसमें पहले पी क्यू आर को ऐसे मिल रहा था एक बट्टे चार, एक बट्टे पाँच और एक बट्टे आठ, पर गलती से मिल गया है चार अनुपात पाँच अनुपात आठ के अनुपात में। इस लेन देन में आर को कितना लाभ हुआ है, करने का तरीका, सबसे पहले इनमें अनुपात बनाइए। एलसीएम कितना आ गया चालीस, चार पाँच आठ का, कोई भी इश्यू नहीं है, ठीक है। अब चार से काटिए चालीस को दस बार, दस एक कम दस, पाँच से काटिए चालीस को आठ बार, आठ एक कम आठ, आठ से काटिए चालीस को पाँच बार, पाँच एक कम पाँच। यानी कि जो धनराशि वो तो एक ही है ना, पहले इनको जोड़ेंगे तब धनराशि एक ही तो बैठेगी। पहले कितनी थी, आपने कहा तेईस, अब कितनी है, आपने कहा चार पाँच नौ आठ सत्रह, ये तो गलत बात है, सेटिस्फाइड कर लीजिए। यहाँ सिर्फ बात हो रही है इस लेन देन में आर को कितना लाभ हुआ, तो आर का मतलब ये, ये पी है, ये क्यू है, ये आर है, सिर्फ मुझे इस और इससे मतलब है। तो सेटिस्फाइड करने के लिए यहाँ सत्रह का मल्टीप्लाई तो यहाँ तेईस का, तो मैं तो सिर्फ यहाँ सत्रह का करूँगा और यहाँ तेईस का करूँगा।
तो सत्रह पंजे पिचासी पहले मिलता था, अब कितना मिल रहा है? तो आठ तिया चौबीस की चार कैरी दो, आठ दो सोलह दो, आपने कहा अठारह, एक सौ चौरासी। तो कितने का लाभ हो रहा है? तो आपने कहा निन्यानवे यूनिट का लाभ हो रहा है। जबकि देख लेते हैं टोटल कितना है उनतालीस दस, और जबकि टोटल कितना है ये तो है, टोटल की वैल्यू उनतालीस दस के बराबर है, है ना, उनतालीस दस के बराबर है। सत्रह का तेईस से मल्टीप्लाई करेंगे तीन सौ इक्यानवे आता है, दस बार कट गया, दस पुटिंग वैल्यू आ गई। निकालना क्या है? निकालना ये आपको निन्यानवे अंतर, दस रख दीजिए, ओरिजिनल आंसर आएगा नौ सौ नब्बे, ऑप्शन ए करेक्ट है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपके लिए आ रहा है, देखो एक सौ इक्कीस, देखो कहता क्या है कि जब आप पाँच तीन के अनुपात में कोई पेन और पेंसिल खरीदते हैं, पेन और पेंसिल खरीदते हैं, ठीक है, पेन को मान लीजिए ए से रिप्रेजेंट कर लीजिए, पेंसिल को बी से, और पाँच यूनिट पेन खरीदते हैं तो तीन यूनिट पेंसिल खरीदते हैं और दोनों का भुगतान करते हैं आप चौवालीस रुपये। अगर आप इस अनुपात को उल्टा कर दें, यानी कि आप पेन को तीन यूनिट खरीदें और पेंसिल को पाँच यूनिट खरीदें, तो आप भुगतान करेंगे छत्तीस रुपये का। तो एक पेन और एक पेंसिल के मूल्य में अनुपात क्या आएगा? ऐसा क्वेश्चन आ जाए, करने का तरीका बता रहा हूँ। अगर एक जैसा आ जाए पाँच तीन पाँच तीन, एक बार जोड़ लो एक बार घटा लो, तो ये आंसर आ जाता है। अगर मैं जोड़ूंगा तो यहाँ पर देखो पाँच ए तीन ए आठ ए और यहाँ आठ भी आ जाएगा, और यहाँ जोड़ूंगा तो अस्सी आ जाएगा। आठ आठ से ये अस्सी कट जाएगा, यानी कि A plus B is equal to आ जाएगा दस, यानी कि यहाँ ए और बी को जोड़कर दस आ रहा है। ऑप्शन चेक कराना, ए और बी को जोड़कर ओनली इसमें दस आ रहा है और यही आंसर होगा। बट मैं आपको पूरा करके दिखाता हूँ। एक बार जोड़ेंगे एक बार घटाएंगे, घटाते हैं तो यहाँ दो कॉमन आएगा, पाँच में से तीन गया, two A minus two B आएगा तो टू कॉमन ले लेंगे ए माइनस बी, और घटाने पर चौवालीस में से छत्तीस जाएगा तो कितना आएगा आठ, और फाइनली चार। और वैसे भी आप सेटिस्फाइड कर सकते हैं, जोड़ने पर दस घटाने पर चार, जोड़ने पर दस घटाने पर चार, वैसे भी आ गया। और आप ए की वैल्यू निकालेंगे यहाँ तो जोड़कर आधा, चौदह का आधा सात, और बी की वैल्यू निकालेंगे घटाकर आधा, दस में चार गए छः, छः का आधा तीन, सॉरी ऐसे आ सकता है। चलो ऑप्शन बी करेक्ट है। और भी तरीके हैं, आप इसमें एलिमिनेशन मेथड भी लगा सकते हैं, उससे भी हो जाएगा, ठीक है। एक सौ बाईस कहते क्या है, रेणुका गणित में अंग्रेजी से बारह गुना अधिक अंक प्राप्त, बारह नहीं है ये, यहाँ पर एक सही एक बटे दो गुना होगा, इसकी टाइपिंग सही से नहीं हुई है। अगला प्रश्न लगाइए, कुछ क्वेश्चन जो टाइपिंग में एरर है मैं अगली वीडियो में करा दूंगा, उसको सेपरेट निकाल के, ठीक है। यहाँ पर देखिए 123 कहता क्या है कि यहाँ पर ए बी सी है, दो संख्याएं तीसरी से कितना कितना ज़्यादा है, 17%, सेम क्वेश्चन है वो। इसको 100 मान लीजिए, ये 17% ज़्यादा है, ये 170 है, ये बी वाला 50% ज़्यादा है, 150 है। आपसे बोला है दोनों संख्याओं में अनुपात, इनमें 117 अनुपात 150। कुछ कट रहा है क्या? ये कटेगा ही, किससे कट रहा है ये एक बार देख लेते हैं। दोनों संख्याओं का अनुपात निकालना है, कौन सी संख्याओं का? दो संख्याएं एक तीसरी संख्या से क्रम से 17% और 50% ज़्यादा है, दोनों संख्याओं का अनुपात बताइए। अनुपात तो यही रहने वाला है, कट नहीं रहा क्या ये? किससे कटेगा ये? ये तो कट नहीं रहा। यहाँ पर 150 3 27, ये तो 3 से, अरे ये कट तो गया, तीन पंजे पंद्रह, कहाँ दिमाग जा रहा है, 50 बार, और ये कट जाएगा 3 से कितने बार? आपने कहा 39 बार, आ गया उनतालीस पचास, ऑप्शन ए। दिमाग कहाँ चला जाता है, चलो कोई इशू नहीं, कुछ अलग चल रहा था दिमाग में। अगला क्वेश्चन, अब ये वाला देख लीजिए क्या क्या कहता है, देख लेंगे। कहता ही है कि एक राशि ए बी सी में ए बी और सी में पाँच अनुपात छः अनुपात सात के अनुपात में बांटी जानी है। यदि बी अपनी राशि में से सी को चार सौ रुपये देता है, बी अपनी राशि में से सी को चार सौ देता है, तो सी पर तो चार सौ रुपये ज़्यादा पहुंच जाएंगे और इस पर चार सौ रुपये की कमी आ जाएगी। ये बात आपको समझ में आनी चाहिए, ठीक है। देता है तो अनुपात चेंज हो जाता है, दो अनुपात तीन अनुपात चार हो जाता है। शुरुआत में ए और सी के पास जो राशि है ना उसका योग क्या है, ए और सी के पास जो राशि है उसका योग क्या है, इट मीन्स पाँच सात बारह है। इसमें लगा देंगे क्रॉस प्रोडक्ट मेथड। ऐसे क्वेश्चन में तीन बाई तीन का सेट बनना है, छः चौक चौबीस, सात तीन इक्कीस, चौबीस में से इक्कीस गए, ऊपर का फर्क तीन। ऐसे ही करते हैं नीचे का। नीचे का कैसे करते हैं मैं आपको बता दूं। जब यहाँ एक में घट रहा है एक में जुड़ रहा है तो हमेशा कॉमन वाला तो लेते हैं चार सौ, और इस रेशियो का अंतर नहीं लेते, इस रेशियो को ऐड कर लेते हैं नीचे वाले को, चार तीन सात, कोई भी इश्यू नहीं है। तीन की वैल्यू ये आ गई तो एक की वैल्यू क्या आएगी, आप कहेंगे चार सौ गुणा सात बटे तीन, ये आ गई पुटिंग वैल्यू। किस में रखनी है, बारह में रखनी है। किस में रखनी है, बारह में। तीन से चार बार कटेगा, चार चौक सोलह, सोलह सत्ते एक सौ बारह, और आंसर आ जाएगा आपका ग्यारह हज़ार दो सौ, जो कि ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। ऐसे करेंगे। बढ़िया ट्रिक बताइए, एकदम चमत्कारी ट्रिक।
अगला प्रश्न देखिए, कहता क्या है, एक सौ पच्चीसवां प्रश्न, ए और बी के इनकम का जो रेशियो है ना वो तीन अनुपात चार है और उनके एक्सपेंडिचर का रेशियो तीन नौ अनुपात पाँच है। यदि ए की आय, ए की आय ये है, ए की आय ये है, बी के व्यय का, बी का जो व्यय है ये है, इसका तिगुने के बराबर है। ये तीन गुना कैसे होगा, ये तीन गुना कैसे होगा आप मुझे बताओ। इसमें पाँच का गुणा कर लूँ तभी ये पंद्रह हो जाएगा, तीन गुना हो जाएगा, तो इसके साथी को भी देना पड़ेगा। हो गया सेटिस्फाइड। तो ए और बी की बचतों का अनुपात आसान है। कमाते हो पंद्रह, गवाते हो नौ, बचाते कितना हो गए, पंद्रह में से नौ गए, आपने कहा छः। कमाते हो बीस, गवाते हो पाँच, बचाते हो पंद्रह, बीस में से पाँच गए पंद्रह, दोनों में रेशियो आ जाएगा, तीन से दो बार कटेगा, तीन से ये पाँच बार कटेगा, दो अनुपात पाँच, जो कि ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। अगला प्रश्न वन ट्वेंटी सिक्स कहता क्या है, कहता तो बहुत कुछ है पर आपको देखना पड़ेगा। एक आदमी ने दस भौतिकी की किताब खरीदी है और कुछ रसायन की खरीदी है, तो फिजिक्स की किताब है दस और केमिस्ट्री की है कुछ, यानी कि मान लेते हैं एन, ठीक है। एक रसायन शास्त्र की किताब की कीमत है ना, किताब की कीमत प्राइस भौतिकी वाली किताब से दुगनी है, केमिस्ट्री की कीमत दुगनी है भौतिकी की कीमत से, भौतिकी की एक गुनी है तो केमिस्ट्री की दुगनी है, दोनों की कीमत मिलाकर आ जाएगा दस प्लस टू एन कीमत। चलो, बिल तैयार करते समय क्लर्क ने गलती से फिजिक्स और केमिस्ट्री की किताबों की संख्या बदल दी है, यानी कि फिजिक्स की दस थी वो केमिस्ट्री में कर दी है और केमिस्ट्री की एन थी वो फिजिक्स में कर दी है। चलो, क्लर्क ने गलती से फिजिक्स और केमिस्ट्री की किताबों की संख्या आपस में बदल दी है और बदल दी है तो यहाँ पर प्राइस पर भी इफेक्ट पड़ेगा, प्राइस पर भी इफेक्ट पड़ेगा। यहाँ पर आपको पता है ये तो बदल दी है पर यहाँ दो का मल्टीप्लाई, क्योंकि केमिस्ट्री का दुगना प्राइस है और फिजिक्स का वन प्राइस है, तो फाइनली अब कीमत कितनी आएगी, तो अब कीमत आएगी एन प्लस ट्वेंटी, है ना। यानी पहले कीमत थी दस प्लस टू एन और अब कीमत है एन प्लस ट्वेंटी, ठीक। होता क्या है, पहले बिल बना रहे थे तो सौ प्रतिशत अगर इसका बिल था, अब ये साढ़े बारह परसेंट कम हो जाता है, साढ़े बारह परसेंट मतलब सतासी पॉइंट पाँच।
इसका मतलब मैं आपको बता दूं, ऐसे भी कह सकते हैं साढ़े बारह परसेंट कम हो जाता है, यानी कि आप ये कह सकते हैं साढ़े बारह परसेंट की फ्रैक्शन फॉर्म होती है एक बट्टे आठ। पहले बिल आठ था आपका, आप ऐसे भी कह सकते हो, देखो बहुत है तरीके सीखने के। पहले इसका ओरिजिनल बिल आठ था, अब आठ में एक कम होकर कितना हो जाता है सात। क्रॉस मल्टीप्लाई, ये आ जाएगा सत्तर प्लस, ये आ जाएगा सत्तर प्लस, ये आ जाएगा आपका सात दूनी चौदह एन, ये आ जाएगा आठ एन, ये आ जाएगा एक सौ साठ। फाइनली चौदह एन में से आठ एन जाएंगे तो आपने मुझसे कहा बचेगा सिक्स एन, और एक सौ साठ में से सत्तर जाएगा तो बचेगा नब्बे। एन की वैल्यू आ जाएगी पंद्रह। ओके, पूछा क्या है? पूछा है कि मूल क्रम में ओरिजिनली स्टार्टिंग में भौतिक विज्ञान की पुस्तक की संख्या का रसायन विज्ञान की पुस्तक की संख्या से अनुपात। संख्या पूछा है तो संख्या इसकी दस थी और इसकी एन थी, उससे अनुपात निकालना है। तो एन का मान कितना है? फिफ्टीन, रख दीजिए ना, दस और फिफ्टीन में रेशियो बताना है, आंसर आ जाएगा दो अनुपात तीन। चलो हो गया, बहुत अच्छा प्रश्न है। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न क्या कहने की कोशिश करता है, एक सौ सत्ताईस। ऐसे प्रश्न जो गलती वाले, नॉर्मल सा प्रश्न है ये। तीन संख्याएं जो कि एक बटे चार, एक बटे पाँच और एक बटे तीन के अनुपात में है। ये बट्टे में अनुपात है, आपको करना क्या है, इसको बनाना है आपको कैसे, इंटीजर फॉर्म में। तो नॉर्मल सी बात है, भगवान की दुआ से इसके पास क्या है, इसके पास हर है चार, क्या नहीं है, पाँच दिया पंद्रह। ओके, इसके पास क्या है, पाँच है, क्या नहीं है, चार दिया बारह, और इसके पास क्या है, तीन, क्या नहीं है इसके पास, चार पंजे बीस, है ना। और ऐसे भी कर सकते हैं एलसीएम लेकर, बात एक है, कोई इशू नहीं है, कोई इशू नहीं है, कोई भी इशू नहीं है। क्या कहता है, सबसे बड़ा और सबसे छोटी संख्या के बीच में अंतर आठ सौ रुपये का है। सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या के बीच में बीस और पंद्रह में फ़र्क पाँच का है, पाँच की वैल्यू आठ सौ है। तीनों संख्याओं का योग निकालना है। डिज़ायर क्या है, डिज़ायर इनटू में रख दो, एक लाइन में आंसर आएगा। पंद्रह बारह होते हैं सत्ताईस और बीस सत्ताईस, सैंतालीस आ जाएगा फोर्टी सेवन, वो आपको निकालना है। पाँच से काटिए एक सौ साठ मल्टीप्लाई फोर्टी सेवन, और ये वन यूनिट होगा, जो आपका डिज़ायर है वही आएगा। सोलह सत्ते एक सौ बारह की दो कैरी ग्यारह, सोलह चौक चौंसठ और ग्यारह, आपने कहा सेवेंटी फाइव, पिचहत्तर बीस आंसर आएगा, जो कि ऑप्शन नंबर मुझे तो कहीं दिखाई नहीं देता, गलत कर दिया क्या, फिर देख लो।
एक बट्टे चार, एक बट्टे पाँच, एक बट्टे तीन, चार इसके पास है पाँच दिया पंद्रह, चार पाँच इसके पास है चार दिया बारह, तीन इसके पास चार पंजे बीस, यहाँ पर बीस और पंद्रह जो सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या के बीच में अंतर आठ सौ है, बीस सबसे छोटी, सॉरी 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 सबसे छोटी बारह है, तो इनमें जो अंतर है ना वो आठ का है, तो आठ की वैल्यू ये है, इसको रफ कर देते हैं। देखो कितने छोटे प्रश्न में गलती हुई है। आठ की वैल्यू सौ है, आपको सैंतालीस की निकालनी है। आठ से ये सौ बार, सौ का मल्टीप्लाई कर देंगे, फोर सेवन डबल जीरो आंसर आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। चलो इजी प्रश्न है, बस देखने में हो जाती है मिस्टेक कभी। ये देखिए एक सौ अट्ठाईस क्या कहने की कोशिश करता है, कहता है ये दिनेश की मासिक आय और व्यय में जो अनुपात है वो सत्रह अनुपात चौदह है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर जो मासिक आय है, जो इनकम है, इनकम है वो सेवनटीन है और जो एक्सपेंडिचर है वो फोर्टीन है, और उसकी मासिक बचत बारह हज़ार रुपये है। अगर ये सत्रह कमाता है, अगर ये सत्रह कमाता है और खर्च चौदह कर देता है, बचाएगा कितना? यहाँ लिख देते हैं सेविंग, कोई दिक्कत नहीं है, सेविंग होगी इसकी तीन, और जो सेविंग है ना, अच्छे से सुनिएगा, सेविंग इसकी बारह हज़ार है, तीन की वैल्यू बारह हज़ार रुपये है, तीन से कटेगा कितने बार, चार हज़ार बार, पुटिंग वैल्यू आ गई, आ गई, तो चार हज़ार इसमें रख दीजिए, सत्रह चौक अड़सठ, यानी ये कमाता था अड़सठ हज़ार, चार इसमें रख दिए, चौदह चौक छप्पन, ये खर्च करता था छप्पन हज़ार, ठीक है। क्या कहता है, यदि उसकी मासिक आय में दस हज़ार रुपये बढ़ जाते हैं, यानी कि जो इनकम है वो दस हज़ार बढ़ जाती है, हो जाएगी अठहत्तर हज़ार, और उसका जो खर्चा है दो हज़ार कम हो जाता है। खर्चा पहले छप्पन सौ था, सौ था नहीं, छप्पन हज़ार था, दो हज़ार कम हो जाता है, यानी कि चौवन हज़ार हो जाता होगा। तो उसकी आय और व्यय में नया अनुपात निकालना है। जीरो से जीरो काट लेंगे, काट लीजिए, उनतालीस बार कटेगा ये, दो से ये कितना बार कटेगा, अठारह बार, तीन से कटेगा तेरह बार, और तीन से कटेगा छः बार, तेरह अनुपात छः, जो कि ऑप्शन नंबर अ अ अ अ अ अ अ अ अ अ, क्या दिक्कत है, क्या दिक्कत है, क्या दिक्कत है भैया, तीन से तो काटा है, फिर दोबारा देख लेते हैं, सेवेंटी एट, ठीक है, उनतालीस, चौवन, दो हज़ार रुपये कम कर लेते हैं, उसकी आय और व्यय में अनुपात क्या होगा, तो तेरह अनुपात छः ही आ रहा है। देखो मिस प्रिंट हो सकता है, ये यहाँ पर छः होगा, ठीक है, आप समझ लेना, बाद में मैं सही कर दूंगा पीडीएफ में। तो यहाँ तेरह अनुपात छः है। चलो आगे चलते हैं, बिल्कुल सही किया है, अपने ऊपर बहुत विश्वास है, सही किया होगा। अगर गलती हो जाती है तो आप सही कर लेना, वैसे किया मैंने ठीक है।
अब ये क्वेश्चन वही आ गया, देखो मध्य अनुपात निकालना है, तो मुझे लगता है आपको मैंने प्रैक्टिस करा दी है, आप कर लेना। अगला क्वेश्चन देखना चाहते हैं देख लीजिए, बी और डी के हिस्से का अंतर चार लोगों में है, पार्टिसिपेशन करना है कर लीजिएगा और मैं करा देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं। हम्म, देखो यहाँ देखो मुझे प्रॉब्लम लग रही है, एरर। सी का हिस्सा बी के तीन हिस्से का चालीस प्रतिशत है, एक तिहाई होगा या तीन, गोलमाल है, इसको भी देखेंगे एक सौ तीस को। अगला बहुत सरल है ये तो, ए और बी के बीच चार सात के अनुपात में इसको बांटना है, उनकी शेयरों के बीच अंतर क्या होगा। चार सात होता है ग्यारह, ग्यारह की वैल्यू क्या है ये वाली, तो ग्यारह से काटो, ग्यारह पंजे पचपन है ना, कितना बचेगा यहाँ पर आठ, अट्ठासी, यानी ग्यारह अट्ठे। ये पुटिंग वैल्यू आ गई, किस में रखना है, इनके बीच के देखिए अंतर में, अंतर कितना होगा, सात में चार गया तीन, बस आंसर आ जाएगा। तीन अट्ठे चौबीस की चार कैरी दो, तीन पंजे पंद्रह, दो सत्रह, one seven, option number D correct है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। ऐसा मैं क्वेश्चन अभी जस्ट आपको कराया, सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्याओं के बीच अंतर आया था उसमें, ऐसा करा चुका हूँ, आप करना प्रैक्टिस। क्वेश्चन नंबर एक सौ तैंतीस क्या कह रहा है, इसको देख लेंगे। कमल और उसकी बहन के पास मिलाकर इक्कीस सौ रुपये है। कमल और उसकी बहन, कमल है और उसकी सिस्टर है, उनके पास मिलाकर इक्कीस सौ रुपये होते हैं। अपनी बहन से तीन सौ रुपये लेने पर कमल के पास वही राशि होगी जो उसकी बहन के पास पहले थी। इसका मतलब ये है कि अगर कमल क्या करता है, कमल अपनी बहन से तीन सौ रुपये ले लेता है तो कमल के पास वही राशि हो जाएगी जो उसके पास बहन के पास पहले थी, है ना, जो उसकी बहन के पास पहले थी। अपनी बहन से तीन सौ रुपये लेने पर कमल वही राशि हो जाएगी, अच्छा वही राशि अब हो जाएगी जो उसके पास पहले थी। इसका मतलब क्या है, मुझे एक बात बताइए, अगर ये बहन से लेगा तो तीन सौ रुपये बहन के पास तो कम हो जाएंगे और इस पर तीन सौ ज़्यादा हो जाएंगे, ये तो मतलब होगा। और इन दोनों की, उन दोनों की राशियों में जो आ, पैसे का जो बंटवारा है वो एक जैसा हो जाएगा। कहने का मतलब कमल के पास तीन सौ आ जाएंगे और उसकी बहन के पास से तीन सौ चले जाएंगे और इस कंडीशन में दोनों के पास पैसा बराबर हो जाएगा। बस कहने का मतलब ये है, सीधा सीधा सा क्वेश्चन है, कोई दिक्कत है नहीं इसमें।
चलो तो यहाँ पर हम एक तरफ ले जाएंगे, यहाँ उसकी सिस्टर माइनस कमल, और यहाँ 300 इधर हो जाएंगे ऐड 600। तो कुल मिला के सिस्टर प्लस कमल का योगफल 2100 है और सिस्टर माइनस कमल का 600 है। हमें निकालना क्या है, उनकी राशियों में अनुपात निकालना है, कमल और उसकी बहन की राशियों में अनुपात निकालना है। तो मैंने आपको बताया था अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो कैसे कीजिएगा, जोड़कर आधा तो बड़ा वाला निकल आएगा एस, तो जोड़ो 2700 और 2700 का आधा करोगे तो कितना होगा 1350, घटा के आधा करोगे तो यहाँ पर आपके कमल आ जाएंगे। 2100 में से 600 गया, 1500 का आधा 750। इनमें अनुपात निकालना है, 0 से 0 कटेगा, ठीक है, और 15 से इसको काटेंगे, पंद्रह पंजे पचहत्तर, और 15 से इसको काटेंगे ये कटेगा 9 बार, नौ अनुपात पाँच आएगा। हाँ उल्टा कर दिया, पाँच अनुपात नौ आएगा, ऑप्शन डी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन नंबर 134, बहुत आसान है ये तो। कहता है तीन संख्या है, तीनों को जोड़ने पर 272 आता है। पहली संख्या और दूसरी संख्या के बीच अनुपात तीन अनुपात पाँच है और दूसरी और तीसरी के बीच पाँच अनुपात आठ है, पाँच अनुपात आठ है। अब बी तो यहाँ पाँच ऑलरेडी है तो पाँच अनुपात आठ एक लाइन में आ गया। तीसरी संख्या बतानी है, तीनों को जोड़कर कितना आता है, तीन पाँच आठ आठ सोलह, सोलह की वैल्यू टू सेवेंटी टू है। बताना किसका है, तीसरी संख्या का आठ का। ऐसे करना, डायरेक्टली डिजायर का मल्टीप्लाई कर देते हैं, जो वन यूनिट की वैल्यू निकल के आती है वो ओरिजिनल वैल्यू आती है डिजायर वैल्यू की। आठ से ये दो बार और दो से इसको काट लो, आंसर आ जाएगा एक तीन छः, एक सौ छत्तीस आएगा आंसर, जो कि ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। मुझे लगता है आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी और थोड़ा सा स्पीड भी मेंटेन करके चलाऊँ मैं, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब आपका काम है, मेरा काम है पढ़ाना और पढ़ाते रहेंगे। Thank you.